नमस्कार मैं हूं मेगना चौद्वी काम्याबी की कहानिया तो आपने खुप सनी होंगी पर क्या कभी इने करीब से देखा है? ख्वाहिश क्या कभी इससे बात की है? क्या कभी आपने अपने सपनों को कहा है कि तुम्हारे पंक क्यों नहीं बड़े होते? नहीं कहा होगा तेकिन है कुछ कहानिया जो ऐसी ही बाते करती है L.I.C. सपनों के उड़ान सीजन 2 के सफर में हम फिर हाजिर हैं कुछ ऐसी ही कहानिया लेकर जो काम्याबी की बाते करती है ये कहानिया उनकी हैं जिनोंने संगर्ष किया और काम्याबी हासिल की इनकी कहानी से आपको भी मिल सकती है प्रेरना आप भी बन सकते हैं एक सफ़ल एजेंट LIC के साथ जोड़ करके LIC आपको मौका देता है अपना जीवन सवारने का इसके लिए ना तो किसी बड़ी डिगरी की आवश्यक्ता है ना ही किसी बड़ी पुंजी की अगर आप बार्मी पास हैं और अठाले साल की उम्र के हैं तो आप भी आ सकते हैं और LIC में अपना करियर बना सकते हैं और अपने सपनों को उड़ान दे सकते हैं LIC सपनों के उड़ान सीजन टू का सफर पहुंचा है आज कानपूर कानपूर जिससे ओद्योगिक नगरी भी कहा जाता है यहां के लोग जितने महनती होते हैं उतना ही व्यापार और व्यावार को गुर से भी मीठा माना जाता है आज हम आपके मुलाकात कराएंगे एक ऐसी शक्सियत से जिन्हों ने अपने महनत के बल पर सफलता की उचाईयों को छुआ आईए मुलाकात करवाते हैं आपकी ऐसी ही शक्सियत से सभाशे आपका बहुत-बहुत स्वागत है LIC सफनों के उड़ान सीजन टू में सर आप से जानना चाहेंगे 32 सालों का सफर LIC के साथ में कैसा रहा अभी तक का सफर मेरा बहुत अच्छा रहा है मैंने किटी फाइब में LIC AJ एजेंट जोइन किया था उसके बाद 90 में डॉलोमेंट अभिसर बनके कान को राया एक दिन था कि मैं हापर सहर में किसी को नहीं जानता था और आज मैं कह सकता हूं कि मैं सहर में बहुत सारे नोगों को जानता है या पूरा शोहर आपको लाटा है जैन जो हैं कि और हमारे किसन सिंग चोहा घाव में काम करते हैं इंस पिरियंग बेस कि उनकी सफलता के आप क्या कि सफलता के बारे मैं करना चाहऊंगा कि बहुत जुनूर के साथ का करता है अक्षे जैन बहुत ही अच्छा जो है प्रियम बेस पे काम करते हैं एक एजेंट और दियों की वीच में क्या रिष्टा होता है एक तु विस्वास करिस्ता ही है पुकि जब तक हमें दूसरे विस्वास नहीं करेंगे कहीं पर हमें पिता की भूमिकाय निभानी होती है कहीं पर हमें अपने गुरू की निभानी होती है अलग-अलग रोल है हमारे हम यह नहीं कह सकते के वा लेकी रोल हमारे बहुत सारे रोल है Sir, आप Development Officer है, तो आप एजेंट्स को किस तरह से गाइड करते हैं? 25 एजेंट्स का एक हमने गुरूप बनाय हुआ, जिसके हम एबरी मन्थ में फोर्थ को मीटिंग करते हैं. मेरा दीम है कि मैंने लास्या 17 MBRT किया है, इस बार मेरा दीम है कि यह 25 हूँ. 32 सालों से आपका LIC की सा चोड़ा आफ है, तो आप LIC के बारे में क्या बताना चाहिए? हाँ जो भी मैं हूँ, सिफ एलाइसी की वज़े से हूँ, क्योंकि एलाइसी ने मेरे को नाम, फेम, धन, सब कुछ एलाइसी ने दिया है. हुमारी जो युवाज एंविशन जो आ रही है, उसके लिए कोई मैसेज की वो एलाइसी एजेंट बन सकते हैं. देखे, लाइसी एजेंट, एक डॉक्टर, एंजिनियर सब से इचा है, एक डॉक्टर, उसके पास टाइम नहीं है, हमारे एजेंट के पास बहुत सारा टाइम है. अपना टाइम है अपना बहुत सा जब कोई जब जा सकता है कहें भी आ सकता है इससे दर फिरी कुछ नहीं हो सकता और जहां तक पैसे की बात है कितने भी पैसे कमा सकता अनलिम्टिटिब इमानदारी के साथ अक्षे जहन अपने जीवन में कुछ ऐसा काम करना चाहते थी जिससे उनके पिता का नाम उचा हो आपकी माताजी साल 1981 में LIC के साथ जुड़ी थी उन्होंने आपको भी LIC के साथ जुड़ने के लिए प्रेवित किया और आपकी मुलाकात LIC में Development Officer के पदपर कारेरत सुभाश गंगवार से कराई साल 1998 में आप LIC के साथ जुड़ गएं लोग आपसे प्रभावित होने लगे आपकी कमाई में भी काफी बढ़ोतरी हुई यही से आपकी जिंदगी ने करवट ली और आपकी पत्नी दिपिका जैन भी साल 2009 में LIC के साथ जुड़ गई आज आपको LIC के साथ जुड़ गई अठारा साल से जादा हो चुकी है अक्षे जी आपका स्वागत है LIC सपनो के वड़ान सीजन टू में अक्षे जी आपसे जानना चाहेंगे कि LIC के साथ आपको जुड़ गई कितने साल हो गई और अभी तक का सफ़र कैसा रहा मैं मुझे इस काम को करते हुए 1998 में ने काम चालो किया था ही आज मुझे लगबग 18 साल होने वाले हैं इस काम को और आज इस मुकाम पर जो मैं पहुचा हूँ उसमें सबसे बड़ा हाथ मेरे सुभाज गास अदगारी शुष भाज गंवार जी का है तो आपकी कोई किस्सा कोई कहानी आप कैसे जुड़े रंगवार जी के साथ मेरे फादर ने मेरी मदर के नाम से एंसी ले रखी थी मेरी मदर ऑलेटी एलाइसी के जेंट थी उन्होंने मुझे पहले प्रेडिद किया राइसी की काम करने के लिए और जब मैं एजनसी लेने जाए से क्लाइन के पाद दो मेरा जादा मन लगता मुझे कुक्छे काम नहीं मिलता था तो मैंने फिर आकर अपनी बात भाध को बताई श्री गंगवार जी बात बताई कि वह समेरे ऐसी से तिकत हो रही हम को मुझे काम नहीं मिल रहा है तो नहीं का क्यों कोई बात तो आज मैं सफलताओं के पादयान चलता चला गया आज उनी की वेर से मैं आज यहां पर पहुचा हूँ कहीं सर्विस करते हैं तो उनको एक लिम्टेड इंकम है यहां पर अलिम्टेड इंकम है कुछ LIC के बारे में बया करना चाहेंगे LIC आज हमारे ग्रहाकों के संतुष्टी का ब्रांड है आज LIC अपने आप में ग्रहाक इसके प्रतिस अंतुष्ट है उनको पूरा विश्वास है इसके लिए मुझे गर्व है कि मैं आज LIC की संस्तर सा जोड़ा हूँ आपका अपना सफलता का मंत्र सेक्सिस मंत्रा क्या है जिसके पास गुरू नहीं उसकी कारियर के शुरुवात है अर्बन एरिया में सबसे आदा बिखने वाली पॉलिसी कौन सी है अलाकि LIC की सारी पॉलिसी बहुत अच्छी है बट डिपेंड करता है क्लाइंट की नीड के उपर क्लाइंट को किस तरह की नीड है वो फ्यूचर में क्या प्रानिक कर रहा है LIC के पास हर नीड का एक प्लान अविलेबल है बट मैं सबसे आदा प्रिफर करता हूँ पेंशन प्लान जो कि आज की तारिक में सब की नीड है पेंशन प्लान सब के पास होना चाहिए बहुत बट शुक्री अक्षा जैन जी हम से मुलाकात करने के लिए LIC सपनों के ओड़ान सीजन टू में चुड़ने के लिए हमने मुलाकात करी अक्षा जैन से जो की LIC के सफल एजेंट है अब हम आपको मिलवाएंगे एक ऐसी शक्सियत से जुन है सीमाओं से भार जाकर समस्याओं का समधान जूनगा किशन सिंग चोहान बच्पन में ही इस बात को समझ गए थे कि उनके लिए सफलता दूर नहीं है उनका मकसद लोगों की भलाई करके खुद को संतुष्ट करने का था चिंता और काफी सोच विचार करने के बाद आप साल 1999 में LIC के साथ जुड़ गए और ग्रामीन चेतर के लोगों के लिए काम करना शुरू किया आपने लोगों को जोकि मुक्त जीवन के बारे में जागरू किया और काफी तारी बटोरी आपको LIC के साथ आगे बढ़ना था तो परिवार की जिम्मेदारी भी उठानी थी आपने धैर नहीं खोया और अपना काम करते चले गए आज आपको LIC के साथ जुड़े हुए 17 से जादा साल हो चुके है आपको LIC के साथ जुड़े हुए 17 साल में आपका सफ़र LIC के साथ कैसा रहा बहुत बढ़िया और बीच में संघर्स भी रहे हैं काफियत तर और मैं जब 18 यह था था तब मैंने लाइसी के करियर अपना शुरू किया जिसमें से मेरे विकास इदिकारी का बहुत बड़ा सही हो गए तो आपके करियर के शुरू अठारे साल की अमर में हो गए थी जो हमने सोना है तो अठारे साल की अमर से लेकर के अब तक कोई ऐसी कहानी कोई ऐसा दिल्चस्प किस्सा जिसके बारे में आप में बताना चाहिए एक सितंबर से 2015 से 30 सितंबर 2015 तक क्या कमटीशन आया था और हमारे मन में ऐसा आया हमारे विकास इदिकारी साब ने काई कि किसन तुम ऐसा कर सकते हो प्रयास करो और उसी दिन से हम लगे और हमने पूरा और टार्गट क्वालिशाई किया और दुबई गूम के आए लाई सी प्रजेंट टाइम में तो हम नहीं कहेंगे कठीन है तो कि इस समय पर तो हर जगे सिक्षा का विकास हो रहा है और काफी आसानी से लोग विमा बेंच रहे हैं आप तो जानना चाहेंगे कि ऐसी कौन से पॉलिकसी है जो सबसे आदा ग्रामीट खेत में पसंदी जाएते हैं मनीवेक प्लान है और ग्रामीट खेत में मनीवेक प्लान की काफी दिमांड होती है तो आने वाले जो UAPD है तो उसके लिए आपको संदेश देना चाहेंगे कि ग्रामीड शेतर से भी लोग आ सकते हैं बहुत बड़ा केरियर है LIC में पूरा ग्रामीड शेतर से हूँ और आज LIC के बहुत ही अच्छे मुकाम में हूँ मैं फ्री भी रहता हूँ अपनी दिन चर्या में खुद निसीत करता हूँ मुझे कितने गंटे वर करना है मैं तो ये UAPD से कहना चाहूँगा कि LIC एजन का केरियर बहुत ही अच्छा है आने वाला समय भी इंसोरेंट सेक्टर का बहुत बढ़िया है खास और से LIC का हमारी और इसमें केरियर बनाना चाहिए किशन जी आप से जानना चाहेंगे आपकी सफलता का राज सफलता का राज मैं अपने विकास कारी सी सुभार गुभार जी को देना चाहता हूँ क्योंकि उनका गाइडलाइन मार्ग दर्सन हमें समय समय पर मिलता रहता है कुछ संदेश आप देना चाहेंगे किशन जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जोलने का लिए LIC सपनो क्योडान सीजन 2 के कानपुर के सफ़र में हमने आपकी मुलाकात कराई आपको जाना होगा नजदी की LIC ब्रांच के और वहां मिल सकते हैं जो आपको राई दे सकते हैं और आप बन सकते हैं LIC अब हम आपकी मुलाकात कराएंगे अवरजीत कुप्ता से जो कि मेरट की रहने वाले हैं कैसे इन्होंने सिफर से लेकर कि शिखर तक का सफरताय किया आए जानते हैं उनहीं से जीवन में वक्त हर मोड पर इंतिहान लेता है और इस इंतिहान में पास केवल वो होते हैं जो परिश्रम करते हैं अवरजीत गुपता के पास कुछ था, तो वो उनका परिश्रम। वो जानते थे कि अगर उन्हें काम्याब होना है, तो उन्हें हूँ परिश्रम करना होगा। पढ़ाई के साथ साथ आपने कंप्यूटर ओपरेटर की नौकरी की, इस काम से आपको अच्छे पैसे मिलने लगे, आप अपनी कमाई से खुश थे, लेकिन संतुष नहीं, आपने काफी विचार किया और कंप्यूटर ओपरेटर की नौकरी छोड़ दी, साल 1998 में आपने ये तै किया, कि आप LIC के साथ अपना भविश्य समारेंगे। तो उसके बाद LIC से चुड़ाव कैसे हुआ, आपकी जो जर्नी है, उसके बारे मैं हम तुरा था जानना चाहेंगे। मैंने वस नाइंटिकेट में सार्टिया, उसके बाद से मैं दीरे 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 दो एक साल में नॉमल वर्क रा मेरा, क्योंकि मैं अपने जो एसाइनमेंट्स थे उनमें में बिजी ता, बट जैसे ऐसे मैं इंकम मेरी LIC तव से अच्छी आने लगी, मैंने उसे बाइंड़ करते चला गिया अपने कंपेटर को एक साल में 100 पॉलिसी का टागेट लिया था, तो ऐसा कब लिया था और ऐसा क्या सोच करके लिया था कर दोजात इंचार में मैंने टागेट लिया तो ताइम इस्टाइम इस ताम होते थे मेरे कि मुझे हंडेट पॉलिसी इस यह करनी है बट मार्स तक मेरा 79 पॉलिसी थी, 30 मार्च को टागेट था मेरा तो मुझे अचीव करना था और अगरवाल जी के संब्सक्ष्ण में मैंने उस टागेट को पुरा करनी कोईश की तो उस दिन मैं 31 मार्च को मैंने अपनी बैलेंस पॉलिसी कंपीट की और मैं 100 से कहीं अगर बनाए इच्छा शक्ती मजबूत अखे और एक अपने टागेट को पुरा करने का जुनून उस के अंदर हो चाहिए अगर वो जुनून है उसके अंदर तो वो अपना लाइस सेक्स हो से को जी एक अगर बना के आपको काम करना है ओनस्टी के साथ क्या रिलेशनशिफ होने चाहिए कस्तमर के साथ बिल्कुल इक नौर्मल डिश्न हो चाहिए कस्तमर को बहुत्यक्ल hic detta कि अअगर रहा है आपको सका राएंगे तो आप मैश्य शक्ष्चेसर रेंगे और कस्तमर आपका 뭐 करता हो को फिय पॉलिसी की बहुत अच्छी पॉलिसी है। LIC की सभी पॉलिसी बहुत बढ़े हैं। ऐसा कोई नहीं कि LIC की कोई खराब है। बट सब टाइम टॉटाइम एक पॉलिसी की कस्टमर की प्रोफाइल की कोर्डिंग डिसाइड की सकती है। जिंदीगी में एक पहलू है, वो हम कही नहीं अनिल अगरवाल जी को मांचे। तो उनके बारे में कुछ शब्द, कुछ लाइन्स आप क्या कहना चाहेंगे। अनिल अगरवाल जी में लिए गॉट पादर के नाम बेरा वर्ग जून अपना भी है। उसमें उनका बहुत बड़ा हाथ है। तो उन्हें हर जगे, जब भी मैं देमोटिवेट हुआ, तो उन्होंने मुझे हर जगे सपोर्ट किया। चलिए, अब मुलाकात करते हैं अनिल अगरवाल जी। LIC सपनों के ओडान सीजन 2 के सफर में हम पहुची हैं मेरट। मेरट में हमने मुलाकात करी LIC के सफर एजेंट अवरजीत गुपता से। साथ ही हमने जाना कि किस तरह से उनके डवलप्मेंट ऑफिसर अनिल अगरवाल ने उनकी हल्प करी उनको एक सीडी दिखाई सफलता की। आइए करते हैं मुलाकात अनिल अगरवाल जी से। आनिल जी आपका स्वागत है हमारे खाष्यू LIC सपनो के उड़ान सीजन टूम पर तो आनिल जी आपसे जानना चाहेंगे कि अवरजीत गुपता से आपके मुलाकात कैसे हुई अवरजीत से मेरी मुलाकात 1998 में हुई उसने वो बिलकुल दुबला पतला और शर्मीला विक्ती था जब वो मेरे पॉफस में आया है तो पहली नजर में मुझे लगा कि ये LIC मार्केटिंग के लिए परफेक्ट परसंटी नहीं है लेकिन जब उन्होंने उससे बात की तो बात करने में मैंने उनका एक कॉंफिटन्स देखा और जीवन में कुछ करने के एक चाहा देखी उनकी तो मुझे लगा शायद ये विक्ती LIC के लिए ही बनाए वहां से उनका LIC केरियर का सफ़र शुरू गवा करके दो है तीम में उसने लिए सिक के क्लममेंबर्शिप को नीशिली स्टार्ट किया पहले वो दीम क्लमममर था दो यार पांच में जड़ें हुआ ज़ें हुआ ज़ेंगा अपका ये सफर अभी तक कैसा रहा है इसे में में 1990 में डायजे डेलोंड असर जोला था और उसके बाद ये सफर आज मेरी तगरग में जो है मेरे कून में LIC है और मैं देखता हूं कि आज जो भी कुछ हूं में LIC के विज़े से हूं और LIC ही मेरी पैचान हूँ गुपता जी को जिसे आपने एक हीरे की तलाश करी है, गुपता जी को आप हीरा ही मान सकते हैं, LIC के लिए एक हीरा है, डाइमंड है, तो ऐसे में आप एजेंट्स का चुनाओ किस तरीके से करते हैं? एहन्ति और इमानदार तो कोई भी व्यक्ति हो सकता है। लेकिन किसी भी काम में सफल होने के लिए आदमी में अपना आदमी शास, जुनून और जीवन में कुछ करने की इच्छा शक्ति होनी चाहिए। तभी व्यक्ति कि किसी भी प्रोफेशन में है। इसी तरह से हम एजन्ट डेखते हैं कि किसी भी व्यक्ति में जीवन में कुछ करने की चाहा है। तो LIC एजन्सी एक ऐसा प्रोफेशन है। जहां पर बिना पुझी का आपार सम्भावना माला वेपार है। इस बिसनस को करने के लिए कोई कारेछ detail की सीमाई नहीं है। प्लस इंकंम को कमाने के लिए कोई सीमाई नहीं है। JI ANAL जे, आपका भूदा धन्यवाद हमाल साथ जुड़ने के लिए। LIC सप्नो क युडान Season 2 के今 सफर में हमने आपकी मुलाकात कराई streaming V. कानपूर से LIC के डवल्लमेंट आफिसर सुभाश कंगवार से साथ ही उनके सफल एजेंट्स अक्षजेन और किशन सिंग चोहान से इसके बाद हमने आपके मुलाकात कराई मेरट से LIC के डवल्लमेंट आफिसर अनिल अगरुवाल और उनके सफल एजेंट अवरजीत कुपता से अगर आप भी इनकी जिन्दगी से पिर्णा नेना चाहते हैं और आप भी बनना चाहते हैं LIC एजेंट तो उसके लिए आपको किसी बड़ी पुंजी के आवशक्ता नहीं है किसी बड़ी डिगरी के आवशक्ता नहीं है आपको सिर्फ बार्मी कक्षा पास होनी चाहिए अठारे साल की ओम्र होना चाहिए तो बस उठाईए अपना मुबाईल और करिए SMS LIC को टाइप कीजिए एजेंट स्पेस सिटी नेम और भेज देंग 56767474 पर और आप LIC की वेबसाइट www.licindia.n पर भी अपने को रिस्टर कर सकते हैं आपको 35 घंटे की ट्रेनिंग दी जाएगी और उसके बाद IRDA यानि की Insurance Regulatory and Development Authority of India एक एक्जाम लेगी जिसमें सफलता के बाद आप बन फाएंगे LIC एजेंट और फिर क्या बस आप खुद तै कीजिए आपको कितना कमाना है और किस तरीके से LIC एजेंट बनकर अपने सबनों को साकार करना है मुझे दीजिए इजागत नमस्कार